अजिए हमारे पास topic है किवार्स टॉपिक है Departmental store और चेन store ठीक पहले समझते है Departmental store क्या है और चेन store क्ये है देखो book में आपके picture भी दिए हुई है Puis finances ये चेन नहीं में ना इसे क्या खूले हुए Departmental store खूले स्पेंसर के नाम से कई सारे ऐसे मॉल कह सकते हुआ बट यह एक फ्रेंचाइजी होती है कि स्पेंसर नाम से कई सारे बिजनेस खुले हुए उसमें हर चीज मिलेगी आपको डिपार्टमेंटर और इसका क्याद मतलब एक ही आउटलेट जगह जगह पर यह से मैक डी के आउटलेट यह से डॉमिनोस के ऑटलेट लेकिन चीज क्या मिलेगा एक ही चीज मिलेगी जिसका वो स्पेसिफिक है के आउटलेट हो गया तो यह हम पढ़ते हैं इस चार्ट के थुरू अब इसमें क्या क्या चीज़ है तो हमारे पास दोनों टॉपिक कवर हो जाएगी समझ गया डिपार्टमेंटल और चेन इस्टोर चलो देखो first point difference का पहला हमारे पास first point क्या है departmental store is located at central place where a large number of customer can be attracted to it बताओ departmental store का मालिक departmental store कहा खोलेगा जहां पे crowd ज्यादा हो ज्यादा हो ज्यादा हो ज्यादा हो सुनसा इलाके में store वो नहीं खोलेगा chain store कहा खोलते हैं चेन इस्टोर आ लोकेटेड नियर residential area और बिजी मारकेट था center location is not necessary यह center location नहीं देखता है पस यह देखता है कि कहा हो वहांस है आज तो जो है या कोई भी आगर खुलते हैं तो कहा खुलते हों रेजिदेंस बगल में जरू हो अच्छा कि लोग आसे कोई भी लोग इस्पेशली शॉपिंग करने दूर नहीं जाना पसंद करता है घुमने के लिए वो शॉपिंग करना नहीं तो शॉपिंग के लिए कहां खोलता है चेनिस्टोर का माली चेनिस्टोर अपना नियर होते हैं मतलब डेपाटमेंटर लिए ने यहां आ जाये बस इस पेंसर चाहते बार आ जाए और इसको हम हर चीज दे हर चीज के जो रोज की ज़रूरते ठीक है ना और चैनिस टो क्या कहता है दा मल्टिपल इस टो डिल इनल्लिमिटेड़ रेंड़ मेर्केंडाइज mostly standard consumer product ल नहाने का दोने का साबुन इस तेकर डेली उसकी चीज़ा मिल पाएंगे वहां हैवी समान आपको नहीं मिल पाएंगे यहां डेली निट्स वहां पूरी होंगे यहां दोनम हो रहे हैं ठीक है Classes of customer the departmental store cater to the needs of relatively high income group of consumer who care more for services provided rather than the price of the product क्या मतलब Class of customer departmental store किस पर focus करता है लिखा हुआ high income group high मतलब एक rich people के लिए suitable है लेकिन normal लोग भी कहां चले आते है chain store में देख आप क्या लिखा है chain store में the multiple shops on the other hand cater to different types of customer including those belonging to the lower income group who are interested in buying quality goods as reasonable price chain store दोनों ख्याल रखता है क्या देता जातर discount देता है buy one get to देता है festival offer देता है वहाँ पर कौन लोग जाएगा फिर rich के साथ कौन कौन जाएगा middle class वाले भी जाएगे credit facility कौन कौन देता है देखते है next point credit facility usually departmental store offer credit facility to their regular customer regular customer मतलब क्या है अगर आप नॉर्मली उसी से खरीपते हो तब आपको discount वो देगा या credit facility मतलब उधार या फिर discount या फिर rebate और उसमें क्या है chain store sell goods only on cash basis and do not grant credit to customer मतलब विशाल मेगामार्ट में हमें उधार तो नहीं होता लेकिन हाँ यह क्या कर सकता है डिसकाउंट दे सकता हो उधार नहीं चलता है services offered services offered services offered में क्या है departmental store provide maximum service to their customers such as restaurant travel information bureau telephone अब बताओ यह मैगडी देता है सारी सब्सक्राइब नहीं देता आप समझो यह चीन नहीं हो गयरा में Spencer से आप समझे पता है क्या है यहां घुसो सारी information जैसे माल अचानक याद आया और यहां वह बनाना था जगते हो वह वीजा पास्पोड के लिए कुछ चीजे पता करनी थी तो यहां पता कर लो बता देगा information चाहिए आपको कुछ यहां से पता कर लो और यार आज रुकना है यहां रुक जाओ यतले सार प्री में नहीं यह स्पंसर राइट न मुल्टिपल शॉप प्रवाइट वरी लिमिटेड सर्विसेश कंफाइं तो गैर इस वाराइटी सर्विसेश नहीं है प्राइजिं की बात करो डेपार्टमेंटर स्टोर दो नाट वरी लिए फिर यहां यह लोग जाता है और यह प्राइजनली दिसकाउं पर यह बटलब किसी पर्टिक्लर प्राइजन पर बास चाउक जादा हो जाता है इसमें के मल्टिपल शॉप और चेंट्टोर अट इसमें प्रॉप और चेंट अगर मुझे खॉन लिए किया डिपार्टमेंटल तो क्या लिखा हुआ है इसमें क्या है मैं रिकॉयर रिलेटिब ली लेस्गेटलेश कैपिटल आइस junior 1 तो क्याप अनब चानी मतलब कर डिपार्टमेंनल इसमें कम लग ता है ठीक है ऍंट्रइबड यह ल कर शेलिके बट departmental manager मतलब यह लोग खरीदते तो कैसे हैं एक जगह से हैं लेकिन क्या है नहीं इसमें point है there is a centralized selling but purchase may be made either central और the departmental manager यह लोग खुद बेचते कैसे centralized तरीके से लेकिन अगर आपको लेना है तो आप कहां जा सकते हो head office भी और इनकी branches भी जा सकते हैं उसमें क्या है सेंट्राइशन डिपाउस में क्या है चेर स्टोर में मल्टिपल शॉप्स आर बेज ऑन दप्रिंसिपल आप डी सेंट्राइश सेलिंग एंड सेंट्राइज मैनुफेक्ट्रिंग प्रक्यूर्म मतलब यहां पर हर चीज क्या है मल्टिपल शॉप्स मतलब जितने ऑफिस हैं जितने ब्रांचेज है किसके मैक डी के वहर ब्रांच अपना अपना खरी दे बेचे कोई मतलब दूसरे से नहीं कोई उसमें इंटर्फेयर नहीं करता है रिस्क देखते हैं डिर्स अब सिंपल सी बात हाइर कैपिटल हाइर रि अब आजा फ्लेक्सिबिल्टी फ्लेक्सिबिल्टी का मतलब इंटर्फेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् फ्लेक्सिबिल्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् line of product वहां आपको हर सीजन में हर सामान नहीं मिल पाए गोगा last point दिखते है price charge as the emphasis is more on the providing quality goods and services the price charge by department store are relatively high बताओ high price की में यहां कौन जाता है बताओ rich people उनका price भी क्या लेगा हो धाई लेगा quality goods होगी नहीं होगी बिल्कुन quality goods होगी और यहां पर कहे the price charge as multiple store are relatively low as there is a selling of standard product in such shop मतलब थोड़ा सा उससे compare में कम है क्योंकि यहां पर different type के customers जाते हैं यह हमने difference कर लिया किसका बताओ difference between departmental stores and chain stores अब इससे वह हम बुक्स से detail सही पढ़ सकते हैं